हेलो गाइस, कैसे आप लोग, कैसे चल रही सबकी पढ़ाई? एकदम बढ़िया, एकदम मजेदार। तो my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से खूबसूरत से चैनल में JR College में, जो कि पार्ट है JR Tutorials का। Okay, so already we have completed this chapter. हम लोग ने ऑलरेडी लॉज ऑफ मोशन खत्म कर दिया है भाई। लास्ट लेक्चर में ही हम लोग ने एंड किया। मैंने तुमको एक छोटा सा टास्क दिया था, क्या करना है भाई, फ्रेश पेज पे तुम्हारा फॉर्मूला शीट तुम्हारे पास रेडी होना चाहिए। सबके पास रेडी है कि नहीं रेडी है? रेडी है, चलो बहुत बढ़िया। तो आज हम लोग क्या करेंगे, आज हम लोग न्यूमेरिकल स्टार्ट करेंगे। ओके, इसके अंदर न्यूमेरिकल बहुत ज्यादा है। ओके, तो तुमको न्यूमेरिकल खुद से थोड़े बहुत ट्राई करने पड़ेंगे। हाँ, बट जो भी न्यूमेरिकल लाइक सिमिलर न्यूमेरिकल है वो न्यूमेरिकल मैं लेने की कोशिश करूंगा। ओके, चलो, so let us start with question number 1 देखते हैं, पेज नंबर 76, क्वेश्चन नंबर 1 देखो। क्वेश्चन मैं नहीं लिखूंगा, ऑलरेडी तुम्हारे पास बुक रहेगा तो वहां पे तुम लोग देख सकते हो। क्या क्वेश्चन बोला है भाई, a truck of mass 5 ton is travelling on the horizontal road with a speed of 36 kilometre per hour. तो भाई एक ट्रक है जिसका मास है, गिवन डेटा कलेक्ट करो सबसे पहले। तो गिवन डेटा अगर देखने जाए तो मास गिवन है कितना, 5 टन। तो M is given 5 ton. 5 ton को हम लोग कन्वर्ट कर लेंगे तो मेरे ख्याल से 5000 केजी आ जाएगा। एक टन बराबर होता है 1000 केजी के बराबर। आगे देखो क्या बोला है भाई, वो हॉरिजॉन्टल स्पीड से चल रहा है, उसकी स्पीड गिवन है, that is v is given, कितना गिवन, 36 किलोमीटर पर आवर। तो किलोमीटर पर आवर को कन्वर्ट करना पड़ेगा। कैसे कन्वर्ट करेंगे किलोमीटर पर आवर को कन्वर्ट करने के लिए, भाई मैंने तुमको बताया है 36 को डायरेक्टली 5 बाई 18 से मल्टीप्लाई कर दो, तो क्या हो जाएगा, 5 बाई 18 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो 18 वन जा टू जा two into five ten, ten metre per second आएगा, है ना। आगे क्या बोला है, stops on travelling 1 kilometre. Okay, stops on travelling 1 kilometre. Okay, तो भाई फाइनल वेलोसिटी, मान लो ये इनिशियल वेलोसिटी है, तो इनिशियल वेलोसिटी हो गया ये u और ये हो जाएगा v, v हो जाएगा 0, that is 0 metre per second, क्योंकि रुक गया। और डिस्टेंस कितना ट्रैवल कर रहा है वो, डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है दैट इज 1 किलोमीटर, मतलब 1000 मीटर के आसपास, हाँ या ना। मेरे को क्वेश्चन क्या पूछा है, मेरे को बोला what fraction of its weight is the friction force exerted by the road. मतलब मेरे को फ्रैक्शन निकालना है, फ्रैक्शन मेरे को निकालना है, that is friction divided by your weight, ये चीज मेरे को निकालना है। ओके चलो, तो कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं, क्या होगा देखो जरा।
तो सबसे पहले अपन क्या करेंगे भाई, सबसे पहले अपने को पता है कि वो रुक रहा है तो अपने को एक्सेलरेशन मिल जाएगा, या सोनो डिस्टेंस दिया हुआ है, वेलोसिटीज दी हुई है, थर्ड इक्वेशन यूज करो, by using third equation kinematics का, बाय यूजिंग थर्ड इक्वेशन क्या मिलेगा, that is v is equals to u plus two A S, हाँ या ना, टू ए एस लिखो या फिर एक्स लिख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्या हो जाएगा देखो जरा, v square you square, तो क्या हो जाएगा, v is final, final is zero, तो यहाँ पे जीरो का स्क्वायर जीरो, u initial 36 अपने कन्वर्ट किया that is 10, 10 का स्क्वायर 100 प्लस टू ए, ए अपने को ढूंढना है, एक्स कितना बोला है 1000, ये इधर आ जाएगा तेरा तो 2000, a is equals to minus hundred, minus आ रहा है क्योंकि भाई वेलोसिटी डिक्रीज हो रहा है, रिटार्डेशन लग रहा है, हाँ या ना। तो यहाँ पे तुमको ए क्या मिलेगा, डिवाइड में चले जाएगा, तो therefore a will be, a is 100 by 2000, हाँ है ना, तो that is cancel, that is one by twenty. तो एक्सेलरेशन आ गया मेरे को one by twenty metre per second square. तुमको सॉल्व करना है तुम सॉल्व कर सकते हो। यहाँ पे माइनस साइन आ रहा है, माइनस साइन क्यों आ रहा है, because वो रिटार्डेशन की कहानी है, नेगेटिव डायरेक्शन में ऑब्वियसली ये लगेगा, फ्रिक्शन फोर्स लगेगा, इसलिए वो माइनस साइन आ रहा है और कुछ नहीं, मतलब अपोजिट साइड फ्रिक्शन फोर्स लगेगा इसलिए वो माइनस आ रहा है, बराबर। तो भाई जितना मेरा एक्सेलरेशन आएगा उसके अपोजिट का एक्सेलरेशन मैंने निकाल लिया, तो मेरे को फ्रिक्शन फोर्स क्या ही मिलेगा, फ्रिक्शन फोर्स मिलेगा मेरे को that is बराबर हो जाएगा अप्लाइड फोर्स से, और अप्लाइड फोर्स कितना लग रहा है उसको भाई, अप्लाइड फोर्स लग रहा है एम ए, एम इंटू ए, हाँ है ना, ओके। तो एम ए, कितना हो जाएगा देखो जरा, that is one by mass given है इसका मेरे ख्याल से, ट्रक का मास है 5000, एक्सेलरेशन कितना है that is one by twenty, ये माइनस है सिर्फ अपोजिट डायरेक्शन में, तो माइनस ऑफ माइनस प्लस हो जाएगा। यहाँ पे ये जीरो कटा, ये जीरो कटा, ओके, 500 और ये दो, तो क्या 250 हो जाएगा, तो 250 न्यूटन, हाँ या ना, ये अपने को आ गया, यस और नो, ओके। अब मेरे को रेशो निकालने बोला, फ्रिक्शन फोर्स आ गया अपने को, तो रेशो कैसे ही मिलेगा देखो जरा, तो ratio friction force divide by weight, तो फ्रिक्शन फोर्स कितना आ रहा है अगर हम लोग देखने जाए तो भाई फ्रिक्शन फोर्स अपने को मिला 250 और वेट बोले तो एम जी, तो एम 5000 है, तो जी मल्टीप्लाई कर देंगे तो 50000, एक जीरो एक जीरो कैंसल, हाँ या ना, ये 25 है और ये तुम्हारा 5000 है, तो मेरे ख्याल से 25 वन जा और 25 200 जा जाएगा, तो वन बाय टू हंड्रेड।
इनका रेशो करेंगे तो वन बाय टू हंड्रेड, और इसका कोई यूनिट नहीं होगा बिकॉज ऊपर भी फोर्स है नीचे वेट है, वेट मतलब भी फोर्स होता है, मतलब दोनों न्यूटन होगा, तो भाई कोई भी इसका यूनिट नहीं आने वाला है। ओके क्लियर बात में आ रहा है। अब देखो आगे की कहानी क्या बोला भाई, आगे भी इसके क्वेश्चन है, कंटिन्यू है। If we assume that the story repeats for the car of mass 1 ton, मतलब यहां पे जो ट्रक की कहानी दी थी, ये ट्रक था, सारी कहानी सेम है, एवरीथिंग इज सेम, सब चीज सही है। उन्होंने बोला कि बस ये ट्रक के जगह कार अज्यूम कर लो, तो कार अज्यूम कर लो, और उसका मास दिया है 1 टन, उसका मास कितना दिया है 1 टन, मतलब 1000 किलो के आसपास, बराबर। आगे क्या बोला है, आगे बोला है same car moving with a same speed, stop in similar distance, same how much will be the fraction, same कहानी, एवरीथिंग इज सेम, सब चीज सेम करना है, speed same, everything is same. तो देखो ये चीज अगर तुम सेम रखोगे कहीं ना कहीं तो तुमको यहां पे एक्सेलरेशन जो आया वो क्या मिलेगा, दैट इज वन बाय ट्वेंटी, आया ना। अब ये वन बाय ट्वेंटी है, यहां पे सिर्फ मास का वैल्यू चेंज होगा, मास का वैल्यू कितना आ जाएगा, 1000 आ जाएगा, तो यहां पे यह 1000 पुट कर देना। और जब तुम लोग इसका रेशो लोगे तो भाई रेशो यहाँ पे वेट के जगह एम जी, और उस टाइम पे एम क्या आएगा, दैट इज 1000 आएगा। तो ट्राई करना, मेरे ख्याल से आंसर सेम ही आएगा भाई, मेरे ख्याल से आंसर क्या ही आएगा, सेम ही आएगा। ओके क्लियर, तो ये क्वेश्चन ट्राई करना, उसके आगे का part same to same, everything is same, nothing change, खाली मास चेंज हो रहा है। तो यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं आएगा, एक्सेलरेशन में कोई भी चेंजेस नहीं आएगा, खाली चेंजेस कहां पे आएगा भाई, यहाँ पे मास के जगह 5000 के जगह 1000 आ जाएगा, और यहाँ पे जब हम लोग वेट निकालेंगे तो एमजी, तो यहाँ पे पांच हजार के जगह 10,000 आ जाएगा, यस और नो, क्योंकि 1000 इंटू दस। क्लियर बात में आ गया एवरीवन, यस और नो? चलो ट्राई करना ये जरूर, मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोला देखो जरा, As I was standing on the weighing machine inside a lift, it recorded 50 kg weight. Suddenly for few seconds it recorded 45 kg weight. What must happen during that time? Explain with complete numerical analysis. Okay, तो न्यूमेरिकल एनालिसिस से तुमको एक्सप्लेन करना है, तो सबसे पहले गिवन की कहानी ले लो। गिवन क्या बोला है कि भाई जब, अ, लिफ्ट रुकी हुई थी, ओके, तो उसका जो वेइंग मशीन है वो कितना दिखा रहा था, 50 केजी वेट, मतलब the mass of the body, mass of person ले लो या बॉडी ले लो, इस 50 केजी वेट है ना। फिर आगे क्या बोला है, आगे बोला है कि भाई थोड़े सेकंड बाद, for few second it recorded 45, after some, some, some time, after some time जो उसका मास हो गया वो कितना हो गया, दैट इज 45 केजी वेट, आया ना। आगे की कहानी क्या है, आगे की कहानी है What must be happen, तो क्या सिचुएशन हुआ होगा। ओके, तो इसको जरा लिफ्ट का सिनारियो बनाने की कोशिश करते हैं। लिफ्ट का सिनारियो क्या हो जाएगा, देखो जरा, ये लिफ्ट है। ओके, अब यहां पे वेइंग मशीन है तुम्हारा, ये तुम लिफ्ट में खड़े हुए हो, नीचे तुम्हारा वेट लगेगा that is mg, और ऊपर एक नॉर्मल रिएक्शन रहेगा जो कि तुम्हारा वेट बताएगा। भाई नॉर्मल रिएक्शन हमेशा तुम्हारा वेट बताता है, यस और नो। ओके, अब देखो जरा, अगर हम लोग ध्यान दें, ये ये कंसेप्ट एक्चुअली कहां पे मालूम है, जब हम ग्रेविटेशन टॉपिक पढ़ेंगे तो ग्रेविटेशन में ये वाला कंसेप्ट डाला हुआ है, लिफ्ट वाला, वेटलेसनेस वाला। ओके, बट यहां पे भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं, तो हम यहां पे थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। Let's say कि भाई लिफ्ट ऊपर जा रही है, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं लिफ्ट ऊपर जा रही है, तो अगर लिफ्ट ऊपर जा रही होगी तो यहां से मेरे को इक्वेशन अगर बनाने जाऊं तो क्या लिख सकता हूं, N minus M G is equals to M A. तो यहां से मेरे को क्या मिलेगा, that is N, ये उधर जाएगा, एम जी उधर जाएगा, that is M A plus M G, हाँ या ना। तो यहां पे प्लस हो रहा है भाई, मतलब मेरा वेट बढ़ना चाहिए था, बट यहां पे हम लोग देख सकते हैं वेट क्या हो रहा है, कम हो रहा है। कम हो रहा है तो जाहिर सी बात है कि लिफ्ट कहां जा रहा है, नीचे जा रहा है। तो let's say ये ए एक्सेलरेशन से नीचे जा रहा है, अगर ए एक्सेलरेशन से नीचे जा रहा है तो कहानी कैसे बनेगी देखो जरा। तो यहां पे भी तुमको नेट क्या मिलेगा, net force will be, net force will be that is N minus M G equals to minus M A, that become N equals to M G minus M A, हाँ या ना। ओके, मतलब मेरा जो वेइंग मशीन है उस वेइंग मशीन पे जो वेट आएगा वो M G minus M A हो जाएगा। क्या हो जाएगा, M G minus M A हो जाएगा, हाँ या ना। ओके, अब देखो जरा भाई, जब मैं खड़ा हुआ था, जब मैं उस वेइंग मशीन पे खड़ा हुआ था, जब चेंजेस नहीं आ रहे थे तो उस टाइम पे मेरा वेट था पचास, क्या था पचास। अब भाई मैं चलना चालू किया, जब मैं चलना चालू किया तो उस टाइम पे वेस्ट में कुछ चेंजेस आया। कितने का चेंजेस आया देखो जरा, भाई उसमें चेंजेस आया लगभग पैंतालीस का, तो कम हुआ। यहां पे देखो कहानी कम हो रही है, एमजी माइनस समथिंग हो रहा है, तो एमजी माइनस समथिंग हो रहा है मतलब इसका वैल्यू क्या हो रहा है, इसका वैल्यू कम हो रहा है। तो इतना तो कंफर्म हो गया कि भाई लिफ्ट कहां जा रही है, नीचे जा रही है। अब कितने एक्सेलरेशन से जा रही है ये अपने को निकालना पड़ेगा। भाई कितने एक्सेलरेशन से जा रही है अपने को निकालना पड़ेगा, देखो जरा। तो भाई वेट कितना आया तुम्हारा 45, तुम्हारा एमजी कितना आया that is 50 minus M A. Okay, तो यहां पे तुम्हारा वेट कितना ही होगा, अगर डिवाइड बाय 10 करोगे तो ऑलमोस्ट 5 के आसपास रहेगा, यस और नो। तो यहां पे आंसर 5 डाल दो, तो ये इधर आएगा, ये इधर आएगा, that is A is equals to, और जी के फॉर्म में रखना है, ऑप्शन कैसा है, जी के फॉर्म में है, जी के फॉर्म में ही है, तो जी के फॉर्म में रखते हैं इसको, जान दो, चलो no need to substitute the value. Okay, इसको जी के फॉर्म में रखो तो ये हो जाएगा तुम्हारा 45, ये हो जाएगा तुम्हारा 50 जी, हाँ है ना। तो यहां से तुमको एक्सेलरेशन क्या मिलेगा देखो जरा, ये हो जाएगा तुम्हारा जी, कितना डिक्रीज हो रहा होगा तुम्हारा एक्सेलरेशन, ये इधर आ जाएगा that is 5 A is equals to, ये उधर चला जाएगा that is 50 G minus forty five G कितना हो जाएगा, दैट इज फाइव फिफ्टी, ये हो जाएगा तुम्हारा, इसको जी के फॉर्म में रखो तो मास तुम्हारा फिफ्टी हो जाएगा, दैट इज फिफ्टी ए, तो ये हो जाएगा fifty A is equals to that become forty five, forty five, five, five हो जाएगा फाइव जी, और ए आ जाएगा तुम्हारा दैट इज फाइव जी बाय फिफ्टी, तो दैट बिकम जी बाय टेन। तो इतने एक्सेलरेशन है, मतलब जी बाय टेन एक्सेलरेशन से ये क्या हो रहा है, लिफ्ट नीचे जा रहा है। ओके, तो यहाँ पे तुम एक्सप्लेन कर सकते हो कि भाई वो जी बाय टेन, एक्सेल, जी बाय टेन एक्सेलरेशन से वो लिफ्ट नीचे की तरफ जा रहा है। ओके, इसको इस तरफ लिख दो, इसको इस तरफ लिख दो, ये इस तरफ लिख दो, ये इस तरफ ड्रॉ कर दो। क्लियर बात समझ में आ गया? हाँ या ना? कहानी समझ में आई? ये इसका मैथमेटिकल रेट है। ओके, मतलब मैथमेटिकल एनालिसिस है ये कि भाई अपने ने पहले चेक किया कि लिफ्ट कहां जा रही है, ये देखो तो ऐड हो रहा है कि भाई बढ़ रहा है कि कम हो रहा है। अगर बढ़ रहा है तो लिफ्ट ऊपर की तरफ जा रही है, और अगर तुमने देखा रहेगा ना जब तुम लिफ्ट के ऊपर की तरफ जाते हो, देखो लिफ्ट ऊपर की तरफ जा रहा है, तुम्हारा वेट नीचे है, अब तुम नीचे दबा रहे हो और लिफ्ट तुमको ऊपर दबा रहा है, तो तुमको थोड़ा भारी महसूस होता है। तो भाई जब ऊपर जा रही है मतलब वजन बढ़ रहा है, और जब नीचे आ रही है तो वजन क्या हो रहा है, कम हो रहा है। ये एक्चुअल में कंसेप्ट इसका ना ग्रेविटेशन में है। ओके, तो ग्रेविटेशन में हम लोग ये कंसेप्ट देखेंगे, अगर नहीं समझ में आया तो डरना मत, ग्रेविटेशन में ये चीज हम लोग सीखने वाले हैं, याद रखना, और बहुत बेहतरीन तरीके से सीखने वाले हैं। ये तो क्वेश्चन यहाँ पे आ गया इसलिए मैंने तुमको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया। क्लियर बात समझ में आ गया एवरीवन पक्का? तो तुम लोग यहाँ पे कंक्लूड कंक्लूड करके स्टेटमेंट लिख सकते हो कि भाई the lift is moving in downward direction with acceleration of g by ten. Okay, चलो नेक्स्ट इज, अगला क्वेश्चन क्या है देखो जरा, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, दैट इज forty thousand litre of oil, चालीस हजार litre of oil of density zero point nine gram CC, तो, सीसी बोले तो cubic centimetre, is pumped from an oil tanker ship into a storage tank at 10 meter higher level than the ship in half an hour. What should be the power of the pump? Power निकालना है यहाँ पे। ओके, देखो जरा, तो सबसे पहले गिवन डेटा कलेक्ट करते हैं। ओके, तो गिवन डेटा क्या क्या है, सबसे पहले लिखो भाई चालीस हजार इसका ये गिवन है, पानी का लीटर गिवन है, मतलब वॉल्यूम गिवन है।
तो तुम्हारा वॉल्यूम गिवन है दैट इज 40,000 लीटर। तो 40,000 लीटर को अगर मैं कन्वर्ट करूंगा तो that become 10 raise to minus three, तो 40,000 into ten raise to minus three metre cube हो जाएगा। ये कन्वर्जन याद रखना, ओके। 1 लीटर बराबर होता है ten raise to minus three metre cube, या फिर ऐसे याद रखो कि भाई 1 मीटर क्यूब बराबर होता है 1000 लीटर के, ओके। तो यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा भाई, ये कट जाएगा 3 जीरो, ये भी कट जाएगा, दैट इज 40 मीटर क्यूब आ जाएगा। तो अपने को वॉल्यूम मिल गया, ओके। आगे क्या बोला है, अपने को डेंसिटी दी हुई है, तो डेंसिटी कितनी दी हुई है अपने को, डेंसिटी दी हुई है 0.9 ग्राम पर सीसी। तो इसको भी कन्वर्ट करना पड़ेगा भाई, अपने को एसआई यूनिट में लाना है। तो ग्राम पर सीसी को कन्वर्ट करने के लिए कहानी कैसे बनेगी देखो जरा। तो 0.9 ग्राम बोले तो 10 रेज टू माइनस थ्री के जी, सीसी बोले तो क्यूबिक सेंटीमीटर, ओके, सीसी बोले तो क्यूबिक सेंटीमीटर। तो 1 सेंटीमीटर बराबर होता है 10 रेज टू माइनस टू मीटर के, ये 1 सेंटीमीटर। अब इसका क्यूब, तो इसका क्यूब करेंगे तो क्या हो जाएगा, 1 सेंटीमीटर क्यूब बराबर हो जाएगा that is 10 raise to minus six metre के, ओके। तो 10 raise to minus six metre cube के, ओके। क्लियर बात में आ रहा है? तो इसको कन्वर्ट करोगे तो तुमको डिवाइड में क्या करना पड़ेगा भाई, तुमको डिवाइड में यहाँ पे that is 10 raise to minus six metre cube लिखना है। चलो तो क्या हो जाएगा अगर देखेंगे हम लोग ध्यान से, तो ये और ये कैंसिल, नीचे माइनस थ्री बचेगा, माइनस थ्री ऊपर जाएगा, that become 0.9 into ten raise to three K G metre cube. तो ये केजी मीटर क्यूब हो गया बराबर। तो दैट बिकम, अ, लगभग 900 के आसपास मल्टीप्लाई कर दूंगा तो that is KG metre cube. Conversion का ध्यान रखना है, ओके, छोटी छोटी चीजों का बात रखना है भाई, वहां पे ये सब चीजें अपने को ध्यान रखनी है कहीं ना कहीं। क्लियर बात में आ रहा है? चलो आगे क्या करेंगे भाई, आगे क्या बोला है, pumped from oil tanker shipped in the storage 10 metre height, मतलब उसका हाइट भी गिवन है, कितना गिवन है, 10 मीटर। आगे क्या बोला है, ship level then half in hour, time भी गिवन है half an hour. Half an hour बोले तो भाई अपने को पता है हाफ एन आवर बोले तो 30 मिनट, और 30 मिनट को कन्वर्ट करना है तो 30 इंटू सिक्सटी सेकेंड्स, ओके। तो 30 इंटू सिक्सटी सेकेंड्स, ओके। ये these are the given data, ये तुम्हारे पास गिवन डेटा है और अपने को पावर निकालना है। क्या निकालना है, पावर निकालना है। तो गिवन डेटा को अपन साइड कर देते हैं, अपन को पावर निकालना है तो यहाँ पे मेंशन कर देते हैं भाई पावर अपने को निकालना है कि भाई कितने पावर का अपने को मोटर लगेगा, कितने पावर का अपने को मोटर लगने वाला, ये चीज अपने को निकालना है। चलो तो कैसे निकालेंगे भाई पावर का बेहतरीन से बेहतरीन फॉर्मूला हमारे पास है, that is power is equals to वर्क बाय टाइम, हाँ या ना। अब ध्यान से देखो भाई, यहाँ पे वर्क किसकी वजह से हो रहा है, पंप ऊपर कर रहा है, मतलब ग्रेविटी की वजह से वर्क हो रहा है, यस और नो। और ग्रेविटी की वजह से वर्क कितना ही होता है, that is M G H, yes और नो। तो यहाँ पे ग्रेविटी की वजह से अगर हम लोग देखने जाएँ तो ग्रेविटी की वजह से कितना वर्क होगा, that is M G H divide by time, हाँ या ना, ये तुम्हारा पावर हो जाएगा। बट कहीं पे देखो मास गिवन नहीं है, कहीं पे भी मास गिवन नहीं है मेरे को। अब अगर कहीं पे भी मास गिवन नहीं है तो क्या है भाई, वॉल्यूम और डेंसिटी गिवन है। तो हमको पता है ना, हमने पढ़ा ये formula, density is equals to mass by volume, तो mass is equals to density into volume, हाँ या ना। तो यहाँ पे मैं मास की जगह लिख सकता हूँ ना भाई, density into volume into G into H divide by time. तो रो क्या है तुम्हारा, देखो जरा, डेंसिटी है तुम्हारे पास 900, वॉल्यूम है तुम्हारे पास 40, जी तुम 10 ले लो, 9.8 लिखो बट सॉल्व 10 से करो, इंटू एच क्या है तुम्हारा, एच है तुम्हारा 10, डिवाइड बाय टाइम कितना है तुम्हारे पास, that is 30 into sixty, 30 into sixty. तो देखो जरा, अगर कुछ काट सकते हो तो काटो, मेरे ख्याल से सारा चीज तो कटेगा। देखो जरा, जीरो सबसे पहले उड़ा दो, एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो उड़ा दो। नीचे देखो यहाँ पे क्या बच रहा है, दैट इज 900 इंटू चालीस डिवाइड बाय थ्री, कितना हो जाएगा, सिक्स थ्री एटीन, आया ना एटीन, ये कटेगा मेरे ख्याल से, देखो जरा, नाइन वन जा कटेगा और ये नाइन टू जा कटेगा, ये वन जा कटेगा, ये ट्वेंटी जा कटेगा, तो लगभग 2000 के आसपास आंसर आएगा। तो पावर इज इक्वल्स टू your 2000 वाट, या फिर अगर इसको लिखना चाहो तो तुम ऐसे लिख सकते हो, power is equals to 2 kilo watt, हजार है ना तो हजार बोले तो kilo watt. Okay clear. Calculation वाला फंडा तुम लोग अपने से कर सकते हो, जरूरी नहीं कि मेरे को ही फॉलो करो, तुम ये वाला जो चीज है ना तुमको जैसे समझता है कर सकते हो। It is mathematics and it is your choice, it is individual choice. मैं हर बार बोलता हूं कि ये जो पार्ट है जैसा मुझे समझता है वैसे मैं सॉल्व करता हूं, जैसा तुमको समझता है वो तुम सॉल्व कर सकते हो। ओके, मेन कंसेप्ट यहां तक की कहानी है, उसके बाद सब्स्टिट्यूट करना, सॉल्व करना वो तुम्हारा काम है। क्लियर बात सुनना आ गई एवरीवन? पक्का क्वेश्चन समझ में आ गया? चलो आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 10 क्या बोला है, क्वेश्चन नंबर 10 देखो जरा। सो क्वेश्चन नंबर 10, variation of force in a certain region, okay, variation of force in a certain region is given by F is equals to, तो उन्होंने एक इक्वेशन दिया है भाई, जो फोर्स है वो वेरी हो रहा है, तो वो इक्वेशन से वेरी हो रहा है, कौन से इक्वेशन से वेरी हो रहा है, that is six x square minus four x, that is six x square minus four x minus eight, minus eight, six x square minus four x minus eight. Okay, it displace an object from x equals to 1 meter to x equals to 2 meter. मतलब तुमको यहाँ पे लिमिट भी दे दिया है भाई, x 1 मीटर से कहाँ जाएगा, x 2 मीटर तक जाएगा।
हमको क्या निकालने बोला है भाई, हमको बोला है वर्क निकालने। तो हमको पता है ना भाई, हम लोग ने ये पढ़ा है लेक्चर नंबर 2 या 3 में है, तो हम लोग ने पढ़ा है भाई जब कभी भी इक्वेशन गिवन हो तो वर्क निकालना है तो भाई क्या करना है, उसको इंटीग्रेट कर देना है। तो वर्क क्या ही होता है, we know that, that is work is equals to integration of x1 से x2 f into d x, हाँ या ना। तो integration of what is x1, भाई x1 कितना है 1, what is x2 2, what is force का equation that is six x square minus four x minus eight into d x, हाँ या ना। तो इसको इंटीग्रेट करोगे तो क्या मिलेगा, देखो जरा, इंटीग्रेशन हम लोग ने ऑलरेडी सीखा हुआ है, 6 बाहर आ जाएगा, x cube by Q three, हाँ या ना। हमको पता है ना भाई integration of x raise to n, तो integration of x raise to n क्या होता है, that is x raise to n plus one divide by n plus one. तो स्क्वायर है तो स्क्वायर का two plus one divide by two plus one that is three, हाँ या ना। माइनस फोर बाहर आ जाएगा, यहां पे आ जाएगा 1 है, इसका पावर कुछ नहीं मतलब 1, तो one plus one that is two divide by two, यहां पे कुछ नहीं है मतलब एट, वन है मतलब 1 का एक्स हो जाएगा। कहां से कहां तक लिमिट, लिमिट 1 से 2, 1 से 2, 1 से 2, कितना हो जाएगा देखो जरा, ये कट जाएगा मेरे ख्याल से, पहले काट ही दो, ये वन जा टू जा, ये भी कट जाएगा वन जा टू जा। ओके, लिमिट पुट करो, यहां पे क्या बचा 2, सबसे पहले upper limit minus lower limit, तो अपर लिमिट पुट करेंगे तो 2, 2 का क्यूब 8 माइनस 1, 1 का cube 1 minus two, minus two बचा है, फिर अपर लिमिट 2 का स्क्वायर 4, 1 का स्क्वायर 1, यहां पे क्या हो जाएगा देखो जरा माइनस एट, टू माइनस वन, तो सॉल्व करो क्या हो जाएगा, that is eight minus seven, seven into two fourteen, तो यहां पे क्या आ जाएगा दैट इज 14। आगे क्या बनेगा देखो जरा, 4 माइनस वन थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो minus six. Next two minus one one, one into eight that is minus eight, minus eight, तो 14 माइनस सिक्स माइनस एट मेरे ख्याल से जीरो हो जाएगा। देखो जरा जीरो है आंसर, ख्याल से, मेरे ख्याल से जीरो है आंसर। ये यहां लिख देता हूं तो तुमको याद रहेगा भाई कौन सा कहानी यहां पे यूज किया। यहां पे इसका इंटीग्रेशन जो है वो ये फॉर्मूला यूज किया। ओके क्लियर, बात समझ में आ गया? जीरो जूल आ रहा है मेरे ख्याल से, जीरो ही आएगा देखो जरा। ओके समझा, बेसिक है इंटीग्रेशन, ऐसा सम हम लोग ने ड्यूरिंग लेक्चर भी प्रैक्टिस किया है। ओके तो इंटीग्रेशन डेरिवेशन तुमको भाई बहुत जगह काम आने वाला है, वो चीज भूलना नहीं है। क्लियर? सबसे पहले भाई क्या फोर्स देखने का, अगर ग्राफ के फॉर्म में है तो एरिया निकालने का, एरिया अंडर द कर्व। अगर इक्वेशन के फॉर्म में है तो सिंपली क्या करो भाई, इक्वेशन के फॉर्म में है तो सिंपली तुमको क्या करना है, सिंपली तुमको इक्वेशन लिख देना है, डीएक्स, कहानी खत्म। ओके डिफरेंशिएट करो, वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो, you will get the answer. Clear? Clear, फंडा समझ में आ गया एवरीवन? पक्का? आगे बढ़े, चलो बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो।
क्या बोला देखो क्वेश्चन नंबर 13, a marble of mass 2m travelling at 6 centimetre per second. Okay, तो एक मास है, एक मार्बल है जिसका मास है 2m, जो ट्रैवल कर रहा है with a speed of 6 centimetre per second ना, मीटर पर सेकंड नहीं है, सेंटीमीटर पर सेकंड। ओके, तो क्या हो जाएगा, is directly followed by another marble of mass m with double speed. तो एक दूसरा मार्बल है, तो एक मार्बल है, दूसरा मार्बल है, तो उसको पीछे बना देते हैं क्योंकि फॉलोड बोला है, तो ये आगे रहेगा। एक दूसरा मार्बल है जिसका मास m है, तो छोटा बना देते हैं m, और उसका जो स्पीड है वो डबल है इससे, डबल है मतलब ये कहीं ना कहीं 6 है तो वो कितना होगा 12। तो मान लो ये u1 है जो कि मेरे को 12 दिया हुआ है, और ये मेरा u2 है, u2, ओके u2 है, क्लियर। आगे क्या बोला देखो जरा, डायग्राम के फॉर्म में देखो, जितना तुम डायग्राम बनाते हो ना तो डायग्राम के फॉर्म में विजुअलाइज बहुत अच्छा होता है क्वेश्चन। ओके, तो थोड़ा थोड़ा तोड़ो क्वेश्चन को और उसको डायग्राम के फॉर्म में कन्वर्ट करो। आगे बोला है after collision the heavier one travel with average initial speed of 2। तो भाई दोनों में से कोलिजन हुआ, ये बिफोर कोलिजन की कहानी है, ये बिफोर है, अब कोलिजन हो गया आफ्टर कोलिजन। तो आफ्टर कोलिजन क्या बोला देखो, स्टेटमेंट पढ़ो, तुम स्टेटमेंट पढ़ोगे तुमको खुद को समझ में आएगा। After collision the heavier one, heavier one बोले तो 2m वाला मास, ये किससे ट्रैवल कर रहा है, the heavier one travelling with average initial speed. तो इन दोनों के एवरेज इनिशियल स्पीड से ये ट्रैवल कर रहा है। तो मान लो ये 2m है, तो 2m इसका एवरेज स्पीड, तो एवरेज स्पीड कैसे निकालेंगे हम लोग, that is 6, 6 plus 12 that is 18, 18 by 2, हाँ है ना, एवरेज ऐसे निकलता है ना, दैट इज 6 प्लस 12, तो 12 18, 18, 18 बाय 2, 9 सेंटीमीटर पर सेकेंड। तो ये किससे ट्रैवल कर रहा है, 9 सेंटीमीटर पर सेकेंड से ट्रैवल कर रहा है। ठीक है, आगे आगे बढ़ते हैं, क्या होगा देखो जरा, आगे बढ़ेंगे, आगे क्या बोला है, calculate the coefficient of restitution. तो हमको कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन चाहिए, इसका कहीं पे भी वेलोसिटी का जिक्र नहीं किया है, तो इसकी वेलोसिटी को मान लेते हैं v। ओके, देखो सबसे पहले तो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगा दो, जैसे ही तुम कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगाओगे तुमको ये वाला वैल्यू मिल जाएगा, हाँ या ना। तो by applying conservation of momentum, conservation of momentum, By conservation of momentum क्या हो जाएगा बाय कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम भाई m1, m1 तो m ही है तो उसको डायरेक्टली m लिख देते हैं, into velocity that is 12 plus m2 that is 2m into velocity that is 6। ये बिफोर कोलिजन हो गया, यस और नो। आफ्टर कोलिजन देखो m into v plus 2m into 9 क्या हो जाएगा देखो जरा, तो 12m, ये 12m हो जाएगा ना, that is 12m, ये हो जाएगा प्लस 12m, ये हो जाएगा तुम्हारा mv, यहां पे आ जाएगा plus nine two eighteen, eighteen M, ये हो जाएगा तुम्हारा चौबीस एम, ये हो जाएगा एम वी, यहां पे हो जाएगा एटीन एम, ये इधर आएगा एटीन, चौबीस में से माइनस हो जाएगा तो अठारह, अठारह गया चौबीस में से सिक्स एम, तो six M is equals to M V, M M cancel, V is equals to six centimetre per second. तो इसका स्पीड आ गया मेरे को that is six centimetre per second. Okay, अब मेरे को क्या बोला है, कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन निकालने बोला है, तो कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन का मेरे पास डायरेक्टली फॉर्मूला है, यस और नो। तुम फॉर्मूला शीट पे देखो फटाक से, और क्या फॉर्मूला लगेगा बता दो फटाक से, फटाक से फॉर्मूला शीट पे देखो और क्या फॉर्मूला लगेगा बता दो तो फटाक से। तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, that is E is equals to, हाँ या ना, रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ सप्रेशन। तो सप्रेशन हो रहा है मतलब क्या होगा, that is V two minus V one divide by relative velocity of approach. तो अप्रोच क्या हो जाएगा, that is U one minus U two. तो we to कितना है तुम्हारे पास, नाइन माइनस we one हम लोग ने निकाला, we one कितना निकाला six, divide by U one, U one कितना है तुम्हारे पास बारह, माइनस you to कितना है तुम्हारे पास that is six. तो नौ माइनस छह, नौ माइनस छह कितना हो जाएगा देख लो जरा, तीन और नीचे छह कितना हो जाएगा, छह तीन, that is one by two, that is zero point five. तो ई का वैल्यू आ गया मेरे पास जीरो पॉइंट फाइव, और इसका कोई यूनिट नहीं होता है, हमको पता है कि भाई कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन का कोई भी यूनिट नहीं होता। क्लियर, समझ में आया, कहानी समझ में आई भाई? क्या किया, सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ा, ब्रेक किया, उसके हिसाब से डायग्राम रेडी किया। डायग्राम रेडी करने के बाद अपने को समझ में आया कि भाई यहाँ पे वेलोसिटी मिसिंग है, तो इसका वेलोसिटी निकाला अपन ने। कैसे निकाला, बाय कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगाया, भाई total momentum before collision is equal to total momentum after collision, हाँ या ना। फिर यहाँ पे कहानी देखो, कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन का डायरेक्टली फॉर्मूला है, सारी वेलोसिटीज मेरे पास अवेलेबल है, सब्स्टिट्यूट किया and get the answer. Clear, समझ में आया एवरीवन? पक्का?
ओके, तो इसके अंदर अभी भी बहुत न्यूमेरिकल बाकी है और बहुत न्यूमेरिकल प्रेजेंट है। ओके, तो I will suggest कि भाई क्या करो, न्यूमेरिकल खुद से ट्राई करो। जितना तुम खुद से ट्राई करोगे उतना बेहतरीन तरीके से तुम सीखोगे। ओके, तो खुद से ट्राई करो, अगर नहीं आ रहा है तो मुझे बताओ भाई, हम लोग क्या करेंगे उसके लिए वापस एक नया लेक्चर रख देंगे और उसमें वो न्यूमेरिकल सॉल्व कर देंगे। क्लियर? बात समझ में आ गई? जितना हम लोग ने किया है उतना प्रैक्टिस करो, आ जाएगा डेफिनेटली है। ओके, जितना हम लोग ने लेक्चर लिखा है, लेक्चर अच्छे से पढ़ो, फॉर्मूला अच्छे से याद करो, न्यूमेरिकल सॉल्व करने बैठो, डेफिनेटली वो सॉल्व होगा। क्लियर? चलो सो भाई वीडियो यहां तक देखा है तो क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अपने दोस्तों को शेयर कर देना। ओके, समझा? तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। सो आज का लेक्चर यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today. Thank you so much.